हेलो फ्रेंड्स, आज हम लोग बात करेंगे Ericsson power 6210 AC और ये आपका कैपेसिटी दिया हुआ है 31.5 किलोवाट जो पावर 6210 का कैपेसिटी है। पावर 6210 एक पावर यूनिट है जिसको हम लोग इंडिया में पावर प्लांट के नाम से जानते हैं। और ये ये जो देख रहे हैं जो बैटरी के रैक के ऊपर इंस्टॉल किया हुआ है। इसकी जो मतलब विथ है, मतलब जो इसकी चौड़ाई है 19 इंच रैक, मतलब अगर आप इंडोर में आप इंस्टॉल करना चाहते हैं, जैसे आप यहाँ पे इस रैक के ऊपर इंस्टॉल कर किए हुए हैं, आ, मतलब आई मीन आप देख रहे हैं, लेकिन आप रैक में इंस्टॉल करना चाहते हैं 19 इंच रैक में, तो आप इजीली इंस्टॉल कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन यहाँ पे मतलब हम बैटरी के ऊपर मेरा जगह है तो हम यहाँ पे हम कर सकते हैं। और ये जो है power to power six two one zero D C power supply देता है, minus forty eight volt D C, जो हम एरिक्सन BTS को देते हैं, चाहे रेडियो हो या BTS हो या बेसमेंट हो, जो भी है, या ट्रांसमिशन यूनिट है। और the power unit can be install on top of battery rack. जैसे मैंने बताया कि ये पावर यूनिट है, आप बैटरी के ऊपर में इंस्टॉल कर सकते हैं, और आप अगर आपको वॉल में इंस्टॉल करना है तो उसके साथ भी कर सकते हैं। Uh, the power 6210 is flexible to adapt a small as uh, to a small as well as a large power and battery pack requirement. 6210 ये फ्लेक्सिबल है, आप, आप अगर आप कम पावर लेना चाहते हैं तो कम भी है, अगर आपको ज़्यादा चाहिए तो आप ज़्यादा भी ले सकते हैं, डिपेंड करता है आपका रेक्टिफायर के ऊपर। Selection of two size battery, size of battery rack are available. आप सिलेक्शन कर सकते हैं, टू साइज बैटरी अवेलेबल है आपको, 400 एम्पेयर है और eight fifty, eight forty hundred ampere battery है, आप इंस्टॉल कर सकते हैं इसमें। फिर यहाँ पे दिया हुआ है कि सेवरी, several battery rack can be parallel connected to achieve even higher battery capacity. अगर आपको ज़्यादा कैपेसिटी चाहिए तो आप पैरेलल इसको कनेक्टिविटी कर सकते हैं। आप जैसे एक रैक है तो 2 3 4, इसमें आप देख रहे हैं 4 बैटरी स्ट्रिंग है, 1 2 3 4, 4 बैटरी स्ट्रिंग है। आपको 8 बैटरी स्ट्रिंग चाहिए तो आप सेम आपको रैक लगाना है, फिर उसको पैरेलल कनेक्टिविटी करना है। आपको 3 चाहिए तो 3 लगा सकते हैं। जैसे मैंने आपको बताया कि 19 इंच आप में आप इंस्टॉलेशन कर सकते हैं 19 इंच में। इसकी हाइट जो है eight H U, eight H U है, इसका जो माउंटिंग स्पेस है। इसका पावर 6210 का हम लोग मैकेनिकल स्पेसिफिकेशन देखते हैं। इसका जो टोटल वेट है 27 केजी है। ये जो आप देख रहे हैं, ये, ये नहीं देखना आपको, सिर्फ ये पावर जो पावर यूनिट है जिसको पावर प्लांट बोलते हैं, इसका टोटल 27 केजी है।
ठीक है। और डायमेंशन यहाँ पे देख सकते हैं मिलीमीटर में दिया हुआ है। डायमेंशन बैटरी रैक का भी आप देख सकते हैं, इसका भी आपको मिलीमीटर में दिया हुआ है। माउंटिंग पोजीशन मैंने आपको जैसे बताया वॉल माउंट कर सकते हैं, 19 इंच रैक में कर सकते हैं। बैटरी के ऊपर जैसे मैंने आपको बताया ये बैटरी के ऊपर है, अब यहाँ पे भी इंस्टॉल कर सकते हैं। देखिए मैंने यहाँ पे एक मैंने फोटो एक पेस्ट किया है, ये आपका पावर यूनिट है 6210। यहाँ पे टोटल आप 9 रेक्टिफायर आप लगा सकते हैं, ठीक है। इसमें आप जैसे यहाँ पे आप टॉप में देख सकते हैं 1 2 3 4 और नीचे में आपको है 1 2 3 4 5, मतलब 5 प्लस 4 9, 9 आप लगा सकते हैं। और ये आपका जो है यहाँ पे कंट्रोल यूनिट है, जिसे हम लोग अलार्म वगैरह सेट करते हैं या जो भी है आप एलबीडी वगैरह हम लोग सेट करते हैं। पावर सिस्टम इसका जो टेक्निकल डाटा दिया हुआ है यहाँ पे हम देख सकते हैं। इनपुट पावर जो इसका एसी का है लेस देन 33 किलोवाट है और आउटपुट लोड है इसका 24 किलोवाट। टोटल कैपेसिटी 31.5 किलोवाट जैसे मैंने आपको बताया हेडलाइन में भी लिखा हुआ है। डीसी आउटपुट है लेस देन 10 किलोवाट है, 20 माइक्रो एस। आप पीएसयू स्लॉट है 9x और पावर सिस्टम की हाइट जो है 8U है। आप प्रायोरिटी लोड है 10 सर्किट ब्रेकर आप कर सकते हैं। मेन लोड है आपका 13 सर्किट ब्रेकर, मेन लोड आपका 2 है वो 9 सर्किट ब्रेकर है। इसका जो सीबी रेटिंग है, जो सर्किट ब्रेकर जिसको हम लोग एमसीबी बोलते हैं, आप 6 एम्पेयर से लेके 125 एम्पेयर तक आप इंस्टॉल कर सकते हैं। Battery interface 4 into one twenty five ampere by two P आप कर सकते हैं। Battery circuit breaker rating 200 ampere आप यूज करेंगे, ठीक है। बैटरी सर्किट जो बैटरी की जो सर्किट ब्रेकर है, जो एमसीबी बैटरी के लिए आपको 200 एम्पेयर यूज करना पड़ेगा। ऐसे भी डिपेंड करता है कि आप कितने स्ट्रिंग लगा रहे हैं। जैसे यहाँ पे देखिए बैटरी बैटरी स्ट्रिंग एक ही है, अगर 1 2 3 4 लगाएंगे तो आपको 200 एम्पेयर लगाना पड़ेगा आपको, क्योंकि आपका ये जो पावर प्लांट है एसी को डीसी में कन्वर्ट करता है और डीसी में कन्वर्ट करके आपको बैटरी को चार्ज करता है। और बैटरी को जब फुल चार्ज होता है और आपकी पावर कट हो जाती है तो यही जो है आपका जो बैटरी स्टोर रहता है, इससे आपका सिस्टम रन करता है, तो आपकी साइट डाउन नहीं होती है। और पीएसयू कैपेसिटी 3000 वाट है और पीएसयू एफिशिएंसी 96% और पीएसयू आउटपुट वोल्टेज जैसे मैंने आपको बताया माइनस फोर्टी एट वोल्ट डीसी देता है। पीएसयू रेटेड करंट है 50 एम्पेयर। तो ये सब चीजें दिया हुआ है दोस्तों। आजकल एरिक्सन इसी को यूज कर रहा है। आप इंडिया में पहले डेल्टा का आप देखे होंगे, एस एम पी एस ये सब यूज करता था पावर प्लांट के लिए, लेकिन एरिक्सन अब खुद यूज करता है। इसलिए यूज करता है कि जैसे मैंने आपको बताना भूल गया, मैं आपको बता देता हूँ, जैसे ये है यहाँ पे आप इसमें देखिए बेसमेंट ये इंस्टॉल कर सकते हैं। हमको सभी साइटों पे जरूरत नहीं है कि हम फोर बैटरी ही लगाएं, हम दो बैटरी भी लगा के, हम दो बैटरी स्ट्रिंग लगा के भी काम करने काम कर सकते हैं। इसके बावजूद भी मेरे पास स्पेस है, हम यहाँ पे दो बेसमेंट लगा सकते हैं, यहाँ पे भी लगा सकते हैं। अगर आप चाहेंगे कि हम इसमें रेडियो इंस्टॉल कर सकते हैं तो आप भी वो भी कर सकते हैं, लेकिन थोड़ी सी मुश्किल होगा, ठीक है। आप कर सकते हैं इसमें, क्योंकि ये 19 इंच के रैक है, आप इसमें कर सकते हैं। केबल कनेक्टिविटी के लिए आपको, केबल रूट, रूटिंग के लिए भी आपको ये इजी होगा। तो दोस्तों जैसे मैंने आपको बताया कि मैं आपको अच्छी अच्छी चीजें मैं बताने वाला हूं आपको, जैसे आज मैं आपको सिक्स टू वन जीरो के बारे में बताया, ये इसके बारे में आपको इंटरव्यू में जरूर पूछता है कि आप power rack six two one zero के बारे में क्या जानते हैं, क्या है। तो बहुत सा लोग है ऐसा बोल देता है कि six two one zero BTS है, six two one zero BTS नहीं है, six two six two one zero एक पावर रैक है, एक power unit है, एक पावर प्लांट है, ठीक है। इस तरह आपको जवाब देना है, ठीक है। उसकी कैपेसिटी के बारे में पूछेगा तो मैं आपको बता दिया इसमें। और दोस्तों मैं हमेशा बोलता हूं कि अगर मेरे आप चैनल, आ, मेरे चैनल पे आप न्यू है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। तो आज के लिए इतना ही, थैंक यू.